नमस्ते साथियों, कक्षा पाँचवीं और आठवीं के विद्यार्थियों का registration R S K M P dot in portal अर्थात राज्य शिक्षा केंद्र के इस पोर्टल पर नहीं हो पा रहा है या आपके विद्यालय के कक्षा पाँच या आठ के विद्यार्थियों की सूची दिखाई नहीं दे रही है, कुछ विद्यार्थियों के नाम नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो आपको क्या करना है इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यह पोर्टल, जब आप इसे अपने लॉगिन आईडी अर्थात अपना यूजर नेम यानी अपनी यूनिक आईडी और अपने डेट ऑफ बर्थ को पासवर्ड बनाकर जब लॉगिन हो जाएंगे तब आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा और ब्लू बार के अंदर बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। इसी में आप यहाँ पर देख रहे हैं कक्षा पाँच आठ एग्जाम दो हज़ार तेईस चौबीस, ठीक है। तो इस ऑप्शन पर आपको करना है क्लिक। मैं करता हूँ क्लिक। क्लिक करने के पश्चात तीन ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन, दूसरा है student data sync with शिक्षा पोर्टल। तो ये जो दूसरा ऑप्शन है यह हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसी ऑप्शन के माध्यम से हमको अपने विद्यार्थियों का जो डेटा है उसको सिंक कर लेना है, अर्थात सिंक करने का असर जोड़ लेने से है, मिला करके जुड़ जाएगा। जहां भी आपके विद्यार्थियों का डेटा है वो सीधे खुलकर आ जाएगा। और तीसरा ऑप्शन है रजिस्ट्रेशन प्रोग्रेस। तो यदि आपके विद्यालय के विद्यार्थियों की सूची दिखाई नहीं दे रही है या फिर अन्य विद्यार्थियों का भी डेटा आप सबको सिंक करना है तो आपको इस ऑप्शन पर करना होगा क्लिक। मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के पश्चात थोड़ा हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा इस तरह की जानकारी खुलकर आ जाएगी, ठीक है। स्कूल और इसका डाइस कोड अपने आप दिखाई देने लगा, क्योंकि आप अपने लॉगिन आईडी से ही लॉगिन जब होंगे तो आपके स्वयं के विद्यालय का डाइस कोड दिखाई देने लगेगा और सीधे यहाँ क्लास का ऑप्शन दिखाई देगा। जब क्लास का ऑप्शन दिखाई देगा तो यहाँ पर ऑल सेलेक्टेड है पहले से ही, आप इस पर क्लिक करेंगे और जिस भी क्लास का deta sync करना चाहते हैं, जैसे क्लास 5th, तो क्लास 5th को सेलेक्ट कर लेंगे या क्लास 8th को सेलेक्ट कर देंगे, जो भी क्लास है उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके पश्चात सिंक स्कूल डिटेल्स का ऑप्शन जो दिखाया गया है इस पर क्लिक करके सीधे डेटा को सिंक कर लेंगे। और नीचे यहाँ पर देखिएगा सिलेक्शन क्राइटेरिया का जो ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर स्कूल से संबंधित जो जानकारियां हैं और अन्य क्लासेस से संबंधित जो जानकारियां हैं उसको भी आप सिंक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको स्कूल का डाइस कोड टाइप करना पड़ेगा और जब आप स्कूल का जो डाइस कोड है उसको टाइप कर लेंगे। इसके पश्चात यहाँ क्लास को सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी क्लास का डेटा आपको सिंक करना है, ठीक है, जो भी हो, जैसे उदाहरण के लिए हम 5th सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर सिंक स्कूल डिटेल के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो सीधे deta sync हो जाएगा। चलिए सबसे पहले हम ऊपर के जो ऑप्शन दिया गया है यहाँ पर कि हमने यहाँ पर स्कूल का जो डाइस कोड है वो लिखा हुआ पहले से है, इस बार हमने क्लास का सेलेक्ट कर लिया। इसके पश्चात सिंक स्कूल डिटेल पर क्लिक कर देंगे, हम कर देते हैं क्लिक, तो देखिएगा ये अपडेटेड हो चुका है, ओके कर देंगे। इसके पश्चात आप पुनः अब जो है स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर जाकर के विद्यार्थियों का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सूची आपको दिखाई देने लगेगी। जैसे हम क्लास पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर शो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर स्टूडेंट डिटेल्स दिखाई देने लगेगी। ठीक है, जिस भी क्लास का सेलेक्ट करेंगे तो इस तरह से सारे बच्चों के डिटेल्स यहाँ सामने खुलकर आ जाएगी। इस तरह से आप आसानी से रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो आज की इस वीडियो के बस इतना ही, मिलेंगे अगले कालखंड में, तब तक के लिए जय हिंद।